दोस्तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ दही बड़े की सुपर सॉफ्ट रेसिपी दोस्तो दही बड़े तो आपने पहले भी बहुत ट्राइ करे होंगे लेकिन आज मैं आपको जिस तरह से दही बड़े बनाना सिखाऊंगी इतना आसान होगा कि इसके बाद आप इसी तरह से दही बड़े बनाएंगे इसमें मैंने कुछ ट्रिक्स बताएं हैं तो आपको इसे सारे को फॉलो करना होगा और इतना ही स्वादिश दही बड़े धर पर के बनकर रेड़ी होंगे तो इसके लिए मैंने यहां लिया है धुली हुई उरत की दाल लगबग 250 ग्राम और दाल को हमें अच्छी तरह से पॉश कर लेना है दो से तीन बार और उसके बाद पानी में डूबो करके दो तीन घंटे के लिए यहीं छोड़ देना है तो यह अच्छी तरह से पूल जाएंगे तो पूल चुके थे दाल अच्छी तरह से और इसके बाद मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्सी में क्राइन कर लिया है तो यह है दोस्तों यहां ट्रिक नमबर वन इसे हमें बहुत देर तक अच्छी तरह से फेटना है लगवा 5-10 मिनट फेटना है तो इससे ये हलका हो जाता है जो बैटर है और बड़े जो है फ्लॉफी से फूले फूले बनते हैं तो देखिए इसके बाद तेल गर्म हो चुका है और मैं हातों में थोड़ा सा पानी लगा हब हल्के हो चुके हैं ये बड़े और अब इसे हम त्यल में से 6早 लें जैंगें को सारे बढ़ो को हमें इसी तरह से निकाल लेना है के लो यहीं क harbor I don't even收 बड़े हम इसमें डिप करके रखेंगे लगभग 5-10 मिलिट इससे क्या होगा कि यह जो बड़े हैं बहुत ही सुपर सॉफ्ट माउट मिल्टिंग बनेंगे और यहां मैं यूज़ कर रही हूँ आम चुर की चटनी बनाने के लिए यहां हमने लिया है दो से 3 टेबल स्पून आम चुर पाउडर और इसमें हमको डालना है पानी पानी डाल देंगे और एक लम स्प्री इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे बिल्कुल गुटली आना हो इसमें चाहे तो आप इसके जगह में इमली की चटनी का भी यूस्त कर सकते हैं लेकिन यह चटनी बहुत ही लगती है और बहुत कम समय में बन करके रेडि हो जाती है तो इसके बाद पैन में हमें थोड़ा सा रिफाइंड ओयल डाल लेना है दो चम्मच और साथ ही थोड़ा सा राई थोड़ा सा जीरा बिल्कुल एजी तरीके से चटनी को हम बनाएंगे और इसके बाद सुखी जो हमने बना करके रखा है तो इसके बाद इसे डालना है और साथ ही साथ चम्मच से चलाते रहना है एक उबाल आने देना है उसके बाद हम इसमें शक्कर एड़ करेंगे तो गैस की फ्लेम थोड़ी से हम हाई कर देते हैं और एक उबाल आ चुका है और इसके बाद मैं यह एक कटोरी शक्कर खट्टी मेठी सी चट्टी बन करके रेडी होगी जो की दही बड़े के स्वात को डबल कर देगी तो देखें यह उबल चुका है अच्छी तरह से बहुत ज्यादा गाढ़ा ना करिएगा फ्रेंट्स तो यह क्या होगा ठंडा होने के बाद बहुत ही ज्या दही फ्रेश दही और इसके साथ यहां जाएगा नमक अकॉडिंग टू योर टेस्ट साथ ही काली मिर्च पॉडर यह सारी चीजे दही में जरूर एट करिएगा यह बहुत ही फ्लेवर कर देता है इस दही को अच्छी दरसे से मिक्स का लेना है सारी चीजों को बिलकुर गा हलके हाथों से थोड़ असा प्रेस करते हुए पानी थोड़ असा निकालते हुए इसके बाद इन सारे बड़ों को इसमें डिप कर देना है विलकुल हलके हाथों से करिएगा दोस्तों वरना यह बड़े टूट सकते हैं यह क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट बड़े बने हैं अगर पसंद आती है तो प्लीज एक लाइक जरूर कर दीजेगा वीडियो को और इसी तरह के स्वादिश्ट वेंजेनों का मज़ा उठाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा अब बाजू में लगे हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आने व लेंगे बहुत ही स्वादिश्ट लगता है चतनी स्का स्वाद के अब कर सकते हैं चाहे तो द्रीया पती आप गार्णीश करें चाहे तो आलुभूजिया शेव के साथ गार्नीश करीए या आपकी चोईस है मैं यह थोड़े से आलुभूजिया के साथ सथ कर रहे हूं तोड़ी सी लाल मिर्च बॉडर और इसे आप खाईए अनांद उठाईए और अपने अनुभाव मुझे जरूर कमेंट करके बताईए थैंक यू सो मच पर वाचिंग